IPL 2022 में इस साल गुजराट टाइटन्स ने राजस्थान रॉयल्स को 7 विकेट से शिकस्त देते हुए अपने पहले ही सीजन में खिताब अपने नाम किया गुजराट की इस जीत में टीम के कप्तान हार्दिक पांडिया का एहम योगदान रहा जिन्होंने बतौर कप्तान टीम के लिए अच्छी अगुवाई की और गुजराट को विजीता बनाया इस सीजन हार्दिक पांडिया ने बल्ले और गेंद दोनों से जबरदस्त प्रदर्शन करके दिखाया पांडिया ने इस सीजन 487 रन बनाये तो वही आठ विकेट भी अपने नाम किये उनके इसी प्रदर्शन के चलते उन्हें आगामी दक्षिन अफ्रीका के खिलाफ होने वाली 5 T20 अंतराश्रे मैचों की सीरीज के लिए भारते टीम का हिस्सा चुना गया है लेकिन अब उनके इसी प्रदर्शन के बाद भारत के महंतम बल्लेबास सुनील गावसकर ने हार्दिक पांडिया की तारीफ करते हुए उनकी तुलना भारती कप्तान रोहित शर्मा सेकर डाली सुनिल गवसकर ने हार्दिक पांडिय की तारीफ करते हुए अपने बयान में कहा कि बतौर बल्लेबाज उसका शौट चयन अच्छा लग रहा था वो हर गेन पर मारने की कोशिश कर रहा था शौट चयन बिल्कुल शांदार था हाँ आम तोर पर इस गेम में आप एक अच्छ शौट की तलाश में आउट हो सकते हैं कप्तानी ने जैसे रोहित के साथ किया था उसका शौट सिलेक्शन बहतर हो गया रोहित शर्मा भी हार्दिक पांडिय की तरहा थी बिल्कुल शांदार जिस क्षण उन्हें कप्तानी मिली उन्होंने 70-80 सौरन भी बनाना शुरू कर कहना गलत नहीं होगा कि ये सीजन हार्दिक पांडिय के लिए सुनहेरा सीजन रहा है जहां उन्होंने क्रिकिट के हर एक शेत्र में अपना नाम कमाया अब ये देखना दिल्चस्प रहेगा कि आगामी सीरीज में हार्दिक पांडिय के अपने IPL वाली फॉर्म को बरकरार या फिर भारती जर्सी में आते ही हार्दिक पांडिय का रंग उड़ा हुआ दिखाई देगा बागी की तमाम खबरों के लिए बने रही है वन इंडिया के साथ